हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत है आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों ऑफकोर्स आज आप सबको पता ही होगा कि कल फिर से डबल हेडर है और आईपीएल की पहली जो मैच रहेगी डबल हेडर में gt vs lkn है और इसी की मैं आज आपको 11 dream11 की विनिंग टीम्स दिखाने वाला हूँ, प्रीव्यू करके दिखाने वाला हूँ दोस्तों। तो ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा आपको देखने के लिए। तो gt मतलब Gujarat Titans और lkn मतलब लखनऊ सुपर जायंट्स, और इसको LSG भी कहते हैं दोस्तों। तो यहाँ पर जैसे कि मैंने मैच को हाईलाइट करके दिखा दिया है, उस पर आपको क्लिक कर लेनी है। ऑफकोर्स आपने टीम नहीं बनाई हो तो नीचे भी क्रिएट टीम का ऑप्शन मिलता है, my team पर जाके भी आप क्रिएट टीम कर सकते हैं, या इनफैक्ट यहाँ पर मल्टीपल टीम बनाना थोड़ा आसान हो जाता है। तो ये देख भी सकते हैं कि 11 टीम्स ऑलरेडी मैं बना के रख चुका हूँ, जिससे मैं एक एक करके सीधे आपको प्रीव्यू करके दिखाने वाला हूँ किस किस को लेना, किस किस को नहीं लेना, कैप्टन वाइस कैप्टन किसे बना सकते हैं ये भी मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं खींचते, शुरू करते हैं। My team पर क्लिक करते पहली टीम आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले आपको बता दूं कि लखनऊ सुपर जायंट्स के जो कप्तान थे KL Rahul, वो रूल्ड आउट हो चुके हैं इस पूरी सीरीज से, तो अब ये नहीं दिखने वाले हमें। सबसे पहले निकोलस पूरन को मैंने एज अ विकेट कीपर लिया है, बाकी किसी और को मैं इस टीम में शामिल नहीं करूंगा विकेट कीपिंग में। उसके बाद डेविड मिलर, शुभमन गिल, आयुष बदोनी, तीनों ज़बरदस्त अब बैट्समैन है दोस्तों और काफ़ी मतलब बढ़िया परफॉर्मेंस कर सकते हैं। उसके बाद मार्कस स्टोइनिस, हार्दिक पांड्या, के मेयर्स और कृणाल पांड्या, चार अच्छे खासे ऑलराउंडर है, बैटिंग और बॉलिंग दोनों में आपको अच्छा खासा परफॉर्मेंस करके दे सकते हैं, तो डबल पॉइंट दे सकते हैं। उसके बाद मोहम्मद शमी काफ़ी ज़बरदस्त फॉर्म में, राशिद खान काफ़ी ज़बरदस्त फॉर्म में, नवीन उल हक काफ़ी विकेट्स ले रहे हैं। तो इस तरह से ये टीम एक ज़बरदस्त टीम बनी है दोस्तों। और ऑफकोर्स ये टीम आपको ग्रैंड लीग, बड़ी लीग या स्मॉल लीग, किसी भी लीग के लिए यूज़ करने में कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। इस टीम का कैप्टन ओपनिंग के लिए दोनों अपने अपने अपनी टीमों के लिए शुभमन गिल एक है और के मेयर्स एक है, दोनों काफ़ी बढ़िया फॉर्म में है और बैटिंग में ओपनिंग के लिए आते हैं, तो इसीलिए इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। यहाँ पर उल्टा करना चाहे तो आप कर सकते हैं, के मेयर्स को कैप्टन और गिल को वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं, लेकिन मैं इसी तरह से रखूँगा। तो कुल मिला के टीम अच्छी खासी इसे भी क्लोज कर लेते हैं और दूसरी टीम में आपको दिखा देता हूँ किस तरह से मैंने बनाई। दूसरी टीम की बात करूँ तो दोस्तों यहाँ पर रिद्धिमान शाह और निकोलस पूरन दोनों को यहाँ पर मैं इस टीम में शामिल कर लूँगा। उसके बाद दीपक हुडा को मैं अब मुझे लगता नहीं कि इनको बाहर किया जाएगा, KL Rahul already उनको एक बड़ा झटका लग चुका है, तो इसीलिए दीपक हुडा हमें खेलते नजर आएंगे और अब मुझे लगता है इन पर जिम्मेदारी बढ़ रही है तो ये अच्छा भी कर सकते हैं। उसके बाद शुभमन गिल और आयुष बदोनी, इस तरह से तीन ही बल्लेबाज फिर से मेरे पास रहेंगे, लेकिन ऑलराउंडर में मेरे पास 5 ऑलराउंडर रहेंगे इस बार। मार्कस स्टोइनिस रहेंगे, विजय शंकर, हार्दिक पांड्या, के मेयर्स और कृणाल पांड्या। विजय शंकर भी काफ़ी अच्छे मैचेस, मतलब कुछ पिछले कुछ मैचेस अगर छोड़ दिए जाए तो काफ़ी ज़बरदस्त बल्लेबाजी कर रहे हैं, तो इसीलिए यहाँ पर हार्दिक पांड्या के साथ साथ उनको भी इस टीम में लेना काफ़ी फ़ायदेमंद रहेगा। इसके अलावा जो पहले 4 ऑलराउंडर थे वो तो है ही हमारे पास। मोहम्मद शमी को मैं इस टीम में रखूँगा दोस्तों एज अ गेंदबाज, क्योंकि मेरे पास दूसरा कोई मतलब एक ही गेंदबाज रख सकता हूँ, तो मोहम्मद शमी को रखना चाहूँगा, क्योंकि राशिद खान भी पिछले कुछ मैचेस से कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं कर रहे, शमी काफ़ी बढ़िया परफॉर्म कर रहे हैं, तो इसीलिए इनके साथ जाना काफ़ी फायदेमंद रहेगा। इस टीम का कैप्टन मैं हार्दिक पांड्या को बनाऊंगा, मार्कस स्टोइनिस को वाइस कैप्टन बनाऊंगा। दोनों अच्छे खासे गेंदबाजी भी कर लेते हैं और दोनों अच्छे खासे बल्लेबाजी भी कर लेते हैं, तो इसीलिए आपको डबल पॉइंट मिले तो इसीलिए मैंने इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाया। अगर आप चाहे तो उल्टा भी कर सकते हैं, हार्दिक को वाइस कैप्टन और स्टोइनिस को कैप्टन भी बना सकते हैं, लेकिन हार्दिक ज़्यादा बढ़िया रहेगा, इसीलिए मैं इस तरह से करूँगा। इस टीम को भी ऑफकोर्स आपको ग्रैंड लीग के लिए तो यूज़ करना ही करना है, बड़ी लीग के लिए यूज़ करना ही करना है। आप चाहे तो स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, थोड़ा रिस्की है क्योंकि गेंदबाज कम है, लेकिन 5 ऑलराउंडर होने के बाद मुझे नहीं लगता कि ज़्यादा गेंदबाजों की गरज है। इस टीम को क्लोज करते हैं। तीसरी टीम देख लेते हैं किस तरह से बनाई है। तीसरी टीम की बात करूँ तो निकोलस पूरन मेरे पास रहेंगे इस बार फिर से, और सिर्फ 2 बल्लेबाजों को मैं इस टीम में लूँगा, डेविड मिलर और शुभमन गिल। इसके अलावा किसी और को मैं इस टीम में शामिल नहीं करूँगा। देख सकते हैं कि ऑलराउंडर में मेरे पास फिर से 5 ऑलराउंडर रहेंगे, Marcus Stoinis, Vijay Shankar, Hardik Pandya, के मेयर्स, कृणाल पांड्या। तो 5 ऑलराउंडर रहेंगे जिसकी वजह से हमें काफ़ी फ़ायदा होगा। उसके बाद मोहम्मद शमी, राशिद खान और रवि बिश्नोई भी काफ़ी बढ़िया गेंदबाजी कर रहे हैं, तो इस टीम में मैं उनको ले लूँगा और राशिद खान को भी वापस ले लूँगा। तो कुल मिला के थोड़ी अलग टीम है। तो इस टीम का कैप्टन मैंने कृणाल पांड्या को बनाया, क्योंकि अब कैप्टन है दोस्तों खुद वो टीम के, तो उनको जिम्मेदारी से कुछ अच्छा करना ही होगा और डबल कर सकते हैं बैटिंग और बॉलिंग दोनों में, तो इसीलिए इनको कैप्टन और विजय शंकर सिर्फ बल्लेबाजी करते हैं, इसीलिए इनको वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। यहाँ पर भी रागा उल्टा करना चाहे तो कर सकते हैं, शंकर को कैप्टन और कृणाल को वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं, लेकिन कृणाल बैटिंग और बॉलिंग दोनों में पॉइंट देंगे, इसीलिए मैं इनको कैप्टन बना रहा हूँ। इस टीम को मैं आपको कहूँगा सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग या बड़ी बड़ी लीगों के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए यूज़ मत कीजिएगा, थोड़ा रिस्की है लेकिन फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। इस टीम को भी क्लोज करते हैं। चौथी टीम देख लेते हैं किस तरह से मैंने बनाई। चौथी टीम की बात करूँ, रिद्धिमान शाह और पूरन फिर से मेरे पास रहेंगे। फिर से यहाँ पर डेविड मिलर, दीपक हुडा और शुभमन गिल मेरे पास 3 फिर से बल्लेबाज है। स्टोइनिस, विजय शंकर, हार्दिक पांड्या, मेयर्स और कृणाल पांड्या 5 फिर से ऑलराउंडर रहेंगे। और एन अहमद, जी हाँ दोस्तों, इनको कैसे भूल सकते हैं, ये भी काफ़ी बढ़िया गेंदबाजी कर रहे हैं, काफ़ी विकेटें निकाल रहे हैं, तो इस टीम में मैं उनको साथ में ले लूँगा। कुल मिला के ज़बरदस्त है दोस्तों दोनों को दोनों, मतलब ये गेंदबाज, पूरी टीम भी काफ़ी बढ़िया बनी है, लेकिन फिर भी इस टीम को भी मैं सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग या बड़ी लीगों के लिए सजेस्ट करूँगा, स्मॉल लीग के लिए सजेस्ट नहीं करूँगा। फिर भी आपको लगाना चाहे तो आप ज़रूर लगा सकते हैं। इस टीम का कैप्टन की बात करूँ तो मैं थोड़ा हटके सोच रहा हूँ, रिद्धिमान शाह को कैप्टन और निकोलस पूरन को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ, क्योंकि मुझे लगता है कल रिद्धिमान शाह का अच्छा परफॉर्मेंस आने वाला है, तो इसीलिए मुझे लगता है इनको कैप्टन और निकोलस पूरन को वाइस कैप्टन बनाना काफ़ी फायदे में रहेगा। हाँ, फिर भी अगर आप चाहें तो उल्टा भी कर सकते हैं, पूरन को कैप्टन और रिद्धिमान शाह को वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं। चले दोस्तों, इस टीम को भी क्लोज करते हैं और पांचवी टीम किस तरह से बनाई है वो भी आपको दिखा देता हूँ। पांचवी टीम की बात करूँ तो निकोलस पूरन अकेले फिर से मेरे पास रहेंगे। इस बार डेविड मिलर, मनन वोहरा का परफॉर्मेंस कुछ भी खास नहीं है, लेकिन फिर भी एक टीम में ज़रूर, कम से कम एक टीम में ज़रूर रखिएगा। अगर अच्छा खेल जाते हैं तो आपको काफ़ी फ़ायदा करा के देंगे, क्योंकि मुझे नहीं लगता ज़्यादा लोग इन पर दाव लगाएंगे। इसके अलावा शुभमन गिल भी रहेंगे। फिर से ऑलराउंडर में मेरे पास स्टोइनिस, शंकर, हार्दिक पांड्या, के मेयर्स, कृणाल पांड्या, पांचों के पांचों ऑलराउंडर मुझे फिर से लेने ही वाला हूँ। इसके अलावा मोहित शर्मा और रवि बिश्नोई थोड़े अलग गेंदबाज लूँगा, हो सकता है जो बड़े बड़े नाम है वो फेल हो जाए, ये दोनों अच्छा परफॉर्मेंस करे तो ये टीम आपको काफ़ी फ़ायदा करा देगी, ग्रैंड लीग भी जिता सकती है, अच्छी खासी अर्निंग करा के दे सकते हैं। स्टोइनिस को कैप्टन बनाऊंगा और हार्दिक को वाइस कैप्टन बनाऊंगा। आपको याद होगा एक टीम में मैंने पांड्या को कैप्टन और स्टोइनिस को वाइस कैप्टन बना रहा था, लेकिन इस टीम में मैं उल्टा कर रहा हूँ, स्टोइनिस को कैप्टन और हार्दिक को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। कुल मिला के ये भी टीम अच्छी खासी है, ग्रैंड लीग और बड़ी बड़ी लीगों के लिए यूज करनी ही करनी है, स्मॉल लीग के लिए करनी है नहीं करनी मैं आप पर छोड़ता हूँ। इस टीम को भी अभी क्लोज करते हैं और छठी टीम देख लेते हैं किस तरह से बनाई है। छठी टीम की बात करूँ तो फिर से निकोलस पूरन रहेंगे, बल्लेबाजी में दो ही प्लेयर लूंगा, दीपक हुड्डा और शुभमन गिल, इसके अलावा किसी और को मैं इस टीम में नहीं लूंगा। फिर से ऑलराउंडर में स्टोइनिस, विजय शंकर, हार्दिक पांड्या, के मेयर्स और कृणाल पांड्या। मतलब दोस्तों ये पांच ऐसे प्लेयर है जिनको आपको किसको भी आप ड्रॉप करना काफ़ी मुश्किल है, क्योंकि सभी के सभी पांचों के पांचों अच्छे खासे पॉइंट्स दे रहे, कोई अच्छा रन बना रहा है, कोई अच्छी विकेटें निकाल रहा है, कोई दोनों भी कर रहा है। तो इसीलिए यहाँ पर जैसे कि आपको बताऊँ शंकर रन बरसा रहे, उसके अलावा बाकी के के मेयर्स भी रन काफ़ी अच्छे बना रहे, बॉलिंग थोड़ी कम मिल रही है, बाकी के तीन बॉलिंग भी और बैटिंग में भी अच्छा कर रहे हैं, तो इसलिए इन पांचों को साथ में रखना काफ़ी फ़ायदेमंद रहेगा। इसके अलावा मोहम्मद शमी, राशिद खान और नवीन उल हक फिर से मेरे पास इन तीन गेंदबाजों को मैं इस टीम में शामिल करूँगा। जैसे कि राशिद खान पर शायद ही ज़्यादा कोई लोग दाव लगाएंगे, तो इसलिए इस टीम का कैप्टन मैं उनको बनाऊंगा और नवीन उल हक को वाइस कैप्टन बनाऊंगा। हाँ, थोड़ा रिस्की है दोस्तों इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाना, लेकिन हो सकता है कल ये दोनों अच्छी खासी विकेटें ले और आपको ग्रैंड लीग जिता के दे। इसकी तो मतलब कोई गारंटी नहीं ना कि ये नहीं खेलेंगे या फिर अच्छा नहीं करेंगे, इसीलिए इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाना काफ़ी फायदेमंद रहेगा। इस टीम को मैं सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग या बड़ी लीगों के लिए सजेस्ट करूँगा, स्मॉल लीग के लिए बिल्कुल भी सजेस्ट नहीं करूँगा। कुल मिला के अच्छी खासी टीम है, इस टीम को भी क्लोज कर लेते हैं और सातवीं टीम देख लेते हैं किस तरह से मैंने बनाई। सातवीं टीम में सहा को और पूरन को फिर से लूँगा। इसके बाद आप मेरे पास सिर्फ शुभमन गिल रहेंगे एज अ बल्लेबाज। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि मेरे पास ऑलराउंडर एक और एक्स्ट्रा होने वाला। स्टोइनिस तो रहेंगे ही, विजय शंकर भी रहेंगे, हार्दिक पांड्या भी रहेंगे, के मेयर्स भी रहेंगे, इसके अलावा कृणाल पांड्या भी रहेंगे। लेकिन कृष्णप्पा गौतम का भी पिछले 2-3 मैचेस में कुछ परफॉर्मेंस इतना बुरा नहीं कि आप इनको एक भी टीम में ना ले, तो इसीलिए इनको भी एक ज़रूर मैं इस टीम में शामिल कर लूँगा। और उसके साथ साथ शमी और नवीन उल हक, इस तरह से दो अलग गेंदबाजों को इस टीम में मैं चूज़ करने वाला हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर गेंदबाजी के सोचिए मत, बल्लेबाजी का भी सोचिए मत, क्योंकि ऑलराउंडर जो है बैटिंग में भी अच्छा कर लेता है, बॉलिंग में भी अच्छा कर लेता है, तो इसीलिए यहाँ पर कोई मुझे मतलब चांस नहीं दिख रहा है आपको हारने का। तो इस टीम को ऑफकोर्स ग्रैंड लीग या बड़ी बड़ी लीगों के लिए तो ज़रूर यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए इस टीम को भी मैं सजेस्ट नहीं करूँगा। इस टीम का कैप्टन मैं विजय शंकर को और कृणाल पांड्या को वाइस कैप्टन बनाऊंगा, क्योंकि विजय शंकर काफ़ी ज़बरदस्त हिटिंग कर रहे हैं और काफ़ी बढ़िया बैटिंग कर रहे हैं, तो इसलिए कैप्टन और कृणाल पांड्या को एक टीम में मैं ऑलरेडी इनके साथ ही मतलब शंकर के साथ ही कैप्टन बना चुका हूँ, तो इस टीम में मैं उनको वाइस कैप्टन बनाऊंगा। कुल मिला के ये टीम भी अच्छी है, इसे क्लोज करता हूँ और आठवीं टीम दिखा देता हूँ किस तरह से मैंने बनाई।
आठवीं टीम थोड़ी हटके बना रहा हूँ दोस्तों, रिद्धिमान शाह और निकोलस पूरन दोनों को ले रहा हूँ। बैटिंग में अब तक मैंने कहीं पे भी ज़्यादा बल्लेबाजों को नहीं लिया था। डेविड मिलर, दीपक हुड्डा, राहुल तेवतिया, शुभमन गिल, आयुष बदोनी, अभिनव मनोहर, इस तरह से 6 बल्लेबाजों को मैं इस टीम में लूँगा, ताकि बल्लेबाजी में अगर ये सब अच्छा कर जाए तो इस टीम को आपको ज़्यादा से ज़्यादा फायदा हो और आप ग्रैंड लीग जीत सकें। इसके अलावा 6 बल्लेबाज लेने के बाद आपके पास ज़्यादा बचते नहीं है ऑप्शन, तो सिर्फ स्टोइनिस और हार्दिक पांड्या को इस टीम में मैं रखूँगा और बाकी किसी ऑलराउंडर को मैं शामिल नहीं करूँगा और मोहम्मद शमी को गेंदबाजी में रखूँगा। दोस्तों काफ़ी अलग टीम है, डेविड मिलर को कैप्टन और बदोनी को वाइस कैप्टन बनाऊंगा। दोनों मतलब अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं और बढ़िया कर भी रहे ठीक ठाक, तो इसीलिए इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाना फायदेमंद रहेगा। इस टीम को भी मैं सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग या बड़ी लीगों के लिए सजेस्ट करूंगा, स्मॉल लीग के लिए बिल्कुल भी सजेस्ट नहीं करूंगा। इस तरह से ये टीम भी काफ़ी बढ़िया है, इस टीम को भी क्लोज करते हैं। नौवीं टीम देख लेते हैं किस तरह से मैंने बनाई। नौवीं टीम की बात करूँ तो रिद्धिमान शाह अकेले को मैं इस टीम में लूँगा। इसके बाद डेविड मिलर, मनन वोहरा, राहुल तेवतिया, शुभमन गिल, आयुष बदोनी और मनोहर, 6 बल्लेबाज फिर से रहेंगे। लेकिन यहाँ पर एक कीपर कम होने की वजह से मेरे पास मार्कस स्टोइनिस, हार्दिक पांड्या, के मेयर्स भी काफ़ी ज़बरदस्त तूफानी बल्लेबाजी कर सकते हैं, तो इसीलिए इनको भी यहाँ पर शामिल कर लूँगा। और गेंदबाजी में सिर्फ रशीद खान को ही यूज़ करूँगा, बाकी किसी और को यूज़ नहीं करूँगा। तो ये भी एक अलग टीम बनी है दोस्तों और मुझे लगता है कि काफ़ी बढ़िया टीम है और आपको ये भी टीम ग्रैंड लीग जिता सकती है। इस टीम का कैप्टन आयुष बदोनी को और डेविड मिलर को वाइस कैप्टन बनाऊंगा। आप किसी और को वाइस कैप्टन बनाना चाहे तो ज़रूर बना सकते हैं, लेकिन आयुष बदोनी को कैप्टन बना सकते हैं। आपके पास जैसे कि ऑप्शन में गिल है, अभिनव मनोहर एक अच्छा ऑप्शन है दोस्तों। तो इस तरह से आप ये टीम भी काफ़ी बढ़िया है, लेकिन आप इस टीम को ग्रैंड लीग या बड़ी बड़ी लीगों के लिए तो यूज़ ज़रूर कीजिएगा। मुझे नहीं लगता कि स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ करने में कोई दिक्कत है, कोई नुकसान होगा। ये मुझे लगता है ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग दोनों के लिए टीम अच्छी है, बड़ी लीगों के लिए भी अच्छी है। इस टीम को भी क्लोज करते हैं और 10वीं टीम किस तरह से बनाई है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो 10वीं टीम की बात करो तो यहाँ पे मैं रिद्धिमान साहा और निकोलस पूरन दोनों को साथ में ले रहा हूँ, डेविड मिलर और शुभमन गिल को ले रहा हूँ। इसके बाद फिर से मेरे पास मार्कस स्टोइनिस, विजय शंकर, कृणाल, हार्दिक पांड्या, के मेयर्स, कृष्णप्पा गौतम और कृणाल पांड्या, 6 ऑलराउंडर रहने वाले। और राशिद खान एक अच्छे खासे गेंदबाज तो है ही, लेकिन ज़रूरत पड़ने पर बल्लेबाजी भी अच्छी कर लेते हैं, तो इसीलिए इनको भी इस टीम में रखूँगा। तो कुल मिला के ये भी टीम थोड़ी अलग है, हटके है, तो इस टीम को भी ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा। स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ करेंगे तो वैसे तो कोई मुझे दिक्कत नज़र नहीं आ रही, फिर भी आप पर छोड़ता हूँ कि यूज़ करनी है नहीं करनी है। इस टीम का कैप्टन मैं निकोलस पूरन को बनाऊंगा और वाइस कैप्टन रिद्धिमान शाह को बनाऊंगा। इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाने के पीछे रीज़न यही है कि दोस्तों ज़्यादा लोग इन पर भरोसा नहीं करेंगे, एज ए कैप्टन और वाइस कैप्टन इन पर दाव नहीं लगाएंगे, और ये अगर कल अच्छा परफॉर्मेंस कर देना तो आपको ग्रैंड लीग जीतने से कोई नहीं रोक सकता। तो इसीलिए इन दोनों को मैं इस टीम का कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाऊंगा।
तो कुल मिला के अच्छी टीम है ग्रैंड लीग के लिए या बड़ी लीग के लिए तो 100% यूज़ कीजिएगा। स्मॉल लीग के लिए यूज़ करनी नहीं करनी मैं आप पर छोड़ता हूँ। इस टीम को भी क्लोज करते हैं और 11वीं टीम भी देख लेते हैं किस तरह से मैंने बनाई। दोस्तों एक बात ज़रूर कहना चाहूँगा कि ये टीम बताने से पहले कि आप मेरी टीमों में एक या दो चेंजेस ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि हर कोई बंदा अगर सेम टीम में लगा देगा तो सभी तो नहीं जीतना पॉसिबल है। तो इसीलिए एक दो चेंज, एक भी करेंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, दो भी करेंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि दोस्तों हर एक की टीम अलग अलग पड़ेगी और तो आपको ग्रैंड लीग जीतना काफ़ी आसान हो जाएगा। तो इस टीम का अगर बात कर ले 11वीं टीम की, तो यहाँ पर रिद्धिमान शाह के साथ जाऊँगा, मनन वोरा के साथ जाऊँगा, दीपक हुडा और शुभमन गिल, और उसके बाद करण शर्मा को लूँगा और आयुष बदोनी को लूँगा। तो इस तरह से 5 बल्लेबाज इस टीम में रखूँगा, मार्कस स्टोइनिस, हार्दिक पांड्या और के मेयर्स, इस तरह से 3 ही ऑलराउंडर रखूँगा और मोहित शर्मा और एम खान, इस तरह से 2 गेंदबाजों को रखूँगा। दोस्तों काफ़ी अलग प्लेयर लिए है इस टीम में, लेकिन फ़ायदेमंद हो सकते हैं ये भी टीम। यहाँ पर दीपक हुडा का परफॉर्मेंस अभी तक मैं बता दूं, मनन वोरा का भी और कृणाल हुडा का भी, दोनों का परफॉर्मेंस, हालांकि मनन वोरा ने कम मैचेस खेले, लेकिन दीपक हुडा और मनन वोरा का परफॉर्मेंस कुछ भी अच्छा नहीं है। ये टीम मैं आपको सिर्फ दे रहा हूँ दोस्तों, यूज़ करनी नहीं करनी आपके हाथ में। इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाइए दोस्तों, अगर सक्सेस हो जाते हैं ना तो 99% इन पर कोई भी दाव नहीं लगाएगा, लेकिन ये सक्सेस हो जाते हैं तो आपको ग्रैंड लीग जीतने से मुझे नहीं लगता कोई रोक सकता है। तो इसीलिए इन दोनों को साथ में कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाना काफ़ी फ़ायदेमंद रहेगा। फिर भी तो आप अपनी रिस्क पर इस टीम को यूज़ कीजिएगा दोस्तों। वैसे तो मुझे लगता है 50 रुपये जाए तो जाए, लेकिन ऐसे रिस्क के लिए टीम लगाना काफ़ी फ़ायदेमंद रहेगा। अगर सक्सेस हो जाते हैं ना तो ग्रैंड लीग जीतने से कोई नहीं रोक सकता। तो इस टीम को भी अभी क्लोज करता हूँ दोस्तों। I hope आपको मेरी सभी टीमें और मेरा वीडियो ज़रूर पसंद आएगा, और अगर पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कर दीजिए। चैनल को भी अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया ना दोस्तों तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, ताकि मैं ऐसी रोज़ टीमें देता रहता हूँ दोस्तों, और तो आपको जल्दी से जल्दी मिलती रहे। और साथ ही साथ तो वीडियो को लाइक ज़रूर करते जाइए दोस्तों, काफ़ी मतलब मुझे भी इंस्पायर होगा इससे। साथ ही साथ टेलीग्राम की लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दी है दोस्तों, उसे भी ज्वाइन कर लीजिए। कुछ भी चेंजेस रहते हैं प्लेइंग 11 में तो उसके बारे में भी मैं वहाँ पे बता देता हूँ। और एक दो टीमों का स्क्रीनशॉट शेयर, दो तीन टीमों का स्क्रीनशॉट एक्चुअली शेयर करता हूँ मैं, और सब्सटीट्यूट कौन कौन है उसके भी स्क्रीनशॉट शेयर करता हूँ, तो काफ़ी फ़ायदा रहेगा दोस्तों। तो टेलीग्राम को भी ज्वाइन ज़रूर कर लीजिएगा। आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you और गुड बाय।